Friends, I hope you are doing good and very positive. Welcome and welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिस रेमेडी का इस्तेमाल करने जा रही हूँ इसे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद माना गया है बालों के लिए। ख़ास तौर पे आपके सफ़ेद बालों को फिर से काला बनाने के लिए इस रेमेडी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। सो चलिए बिना टाइम को वेस्ट किए स्टार्ट करती हैं आज की इस रेमेडी को बनाना। तो इसे प्रिपेयर करने के लिए आपको ज़रूरत है लोहे के बर्तन की। आप लोहे का कोई भी बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन लोहे का बर्तन इस्तेमाल ज़रूर करें। इसमें आपको आयरन भी मिलता है। जो चीज़ें हम इसमें ऐड करने वाले हैं उसमें भी आयरन की बखूबी मात्रा है, लेकिन जब लोहे का बर्तन आप इस्तेमाल करते हैं, पैक को बनाते हैं, तो वो पैक जो बनता है, तैयार होता है, वो और ज़्यादा फ़ायदे वाला हो जाता है और उसका बहुत ही अच्छा फ़ायदा आपके बालों को मिलता है। तो एक लोहे का बर्तन आपको लेना है और इसमें ऐड करना है आपको तीन से चार नींबू के रस, फुल lemon आपको यहाँ पे लेना है, कम से कम तीन से चार lemon ले लीजिए, छोटा बड़ा, अगर बड़े lemon है तो आप उसे तीन लीजिए और छोटे हैं तो इस तरीके से चार जो नींबू हैं उसे ले करके इनके रस को, पूरे रस को आपको इस लोहे के बर्तन में डालना है। नींबू एक सिट्रस फ्रूट है, इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ भी होती है, इसलिए इसे स्किन के लिए भी फ़ायदेमंद माना जाता है। बालों की बात करें तो बालों की खुश्की को दूर करना हो, खुजली को दूर करना हो, या आपके बालों में किसी भी तरीके के फंगस या फंगल इन्फेक्शन है तो उसकी समस्या को भी नींबू है तेज़ी से दूर करती है। नींबू में विटामिन सी की भी मात्रा पाई जाती है, जो कि हमारे सफ़ेद बालों को फिर से काला बनाने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। अगर आपके बाल काले हैं और बालों में सफ़ेद होने के कोई चांसेस नहीं है, बिल्कुल बहुत अच्छे आपके बाल हैं, फिर भी आपको नींबू का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि ये आपके बालों को लंबे समय तक सेफ रखते हैं, इसकी शेल्फ लाइफ को बढ़ाते हैं। इसलिए नींबू का इस्तेमाल आपको बीच-बीच में अपने बालों के लिए करते रहना चाहिए। बहुत सारे लोगों को नींबू से एलर्जी है या प्रॉब्लम है कि वो कहते हैं कि बाल नींबू से ख़राब हो जाते हैं या फिर बालों की में ड्राइनेस आ जाती है, तो वो भी समस्या नहीं होगी। आज इस पैक को बनाने में मैं आपको बताऊंगी कि आपको इसे कैसे प्रिपेयर करना है और इसमें क्या और ऐड करना है, जिससे कि नींबू की जो खुश्की है या नींबू की जो ड्राइनेस है वो आपके बालों में नहीं मिलेगी देखने को। तो सबसे पहले नींबू के रस को हम इसमें ऐड कर लेते हैं। सबसे पहले क्या करना है, सारे नींबुओं को इस तरीके से आपको काट करके इसमें ही ऐड कर देना है। अब क्या करना है, आपको एक स्ट्रेनर लेना है और उसके बाद इस तरीके से नींबू के रस को निकालना है ताकि जो सीड्स हैं ये स्ट्रेनर में ही रह जाएं और हमें अच्छे से यहाँ पे इसका जूस जो है वो मिल जाए।
तो यहाँ पे अच्छे से नींबू के रस को निकाल लिया है और ये जो नींबू के छिलके आपको दिख रहे हैं, इन्हें आपको बिल्कुल फेंकना नहीं है क्योंकि इसका भी इस्तेमाल बालों के लिए किया जाता है, जो कि मैं एनी अदर किसी रेमेडी में आपको बताऊँगी कि इन छिलकों का इस्तेमाल भी आप अपने बालों के लिए किस प्रकार कर सकते हैं। तो इनको यहाँ पे हम साइड कर देते हैं। अब आपको इस नींबू के रस में ऐड करना है दो और आपको इसमें यहाँ पे रस ऐड करने हैं। नींबू के रस की मात्रा मैंने यहाँ पे लगभग तीन चम्मच रखी है। ये जो नींबू का रस निकला है ये पूरा तीन चम्मच है। तो तीन चम्मच के करीब आपको यहाँ पे आंवले का रस भी लेना है। आप फ्रेश आंवले का रस भी इस्तेमाल कर सकती हैं या फिर जो बाज़ार में पतंजलि का आंवले का जूस आता है उसका इस्तेमाल भी कर सकती हैं। मैं वही यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर लीजिए दोनों चीज़ों को। अब आपको इसमें ऐड करना है एलोवेरा जूस। इसकी क्वांटिटी आपको एक चम्मच बढ़ा के रखनी है, यानी कि चार चम्मच ऐड करनी है। और जिन लोगों को बालों में नींबू से ड्राइनेस होती है वो समस्या नहीं होगी अगर आप एलोवेरा का इस्तेमाल करते हैं अपने बालों में। इसके साथ मिक्स करके करेंगे तो बिल्कुल आपको किसी भी तरीके के बालों में ना तो खुजली, ना खुश्की और ना ही बालों की ड्राइनेस की समस्या होगी। तो इसे भी चार चम्मच मैंने यहाँ पे ऐड किया है, बाकी तीन चम्मच है आंवले का रस प्लस नींबू का रस, लेकिन एलोवेरा जूस को मैंने यहाँ पे चार चम्मच के करीब लिया है। और अब आपको क्या करना है, इसे किसी भी बॉटल में आप ट्रांसफ़र कर दीजिए, इसे भर के रख लीजिए। और चूँकि इसमें एलोवेरा जूस ऐड किया है तो इसकी शेल्फ लाइफ जो है वो बढ़ जाती है, तो आप इसे महीनों इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है, चूँकि लोहे के बर्तन में बनाया है तो लोहा यानी कि आयरन भी हमें यहाँ मिला, इसलिए मैं बोल रही थी कि आप इसे लोहे के बर्तन में ही बनाएँ ताकि लोहे का भी जो गुण है वो बालों को मिले, जो कि बहुत ज़रूरी है। हम ऐसे तो बॉडी में बहुत सारी चीज़ें हम इनटेक करते हैं, लेकिन प्रॉपर तरीके से लोहे का जो गुण है वो हमें नहीं मिलता। लेकिन जब आप पैक में, पैक बनाते हैं लोहे के ही बर्तन में, तो आपको आयरन का पूरा का पूरा सत्व मिलता है। तो इसलिए आप इस तरीके से लोहे के बर्तन में प्रिपेयर करेंगे तो आपको और ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा पैक का। इसे ज़्यादा मात्रा में बना करके स्टोर कर सकते हैं महीनों, और इसे स्टोर करें फ्रिज में। जब भी इस्तेमाल करना हो तो इसे आधे घंटे पहले निकालें ताकि ये नॉर्मल हो जाए, ठंडा आपको इस्तेमाल नहीं करना है। और अच्छे से शेक कर लें बॉटल को, फिर एक अनदर बोल में निकाल के कॉटन की हेल्प से अपने बालों के स्कैल्प में लगाएँ। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये रेमेडी। ये रेमेडी आपके बालों की हर एक समस्या को दूर करने के लिए कारगर है और बहुत ही ज़्यादा गुणकारी है। आपको इसका इस्तेमाल करना है, अपने बालों में स्कैल्प में लगाना है।
ऑल ओवर आपको इसे रात में अप्लाई नहीं करना है, जब भी आप नहाने जा रहे हो उसके पाँच दस मिनट पहले बस आपको इस्तेमाल करना है और छोड़ देना है पाँच मिनट के लिए ताकि अच्छे से एब्जॉर्व हो जाए आपके स्कैल्प के अंदर। देन इसके बाद किसी भी माइल्ड शैम्पू से अपने हेयर को वॉश कर लेना है। डेट्स इट, इतना ही आपको करना है, लेकिन आपको कंटिन्यूस इसका इस्तेमाल महीने करना है, तब जाके आपके बहुत ही खूबसूरत बाल नज़र आएंगे, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। बहुत सारे लोगों को इसका जल्दी असर देखने को मिल जाता है क्योंकि स्कैल्प टाइप और हेयर टाइप डिफरेंट होती है। जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ, आपकी स्किन टोन या आपका स्कैल्प या बालों का जो टोन टेक्सचर है वो डिफरेंट होता है। किसी का स्कैल्प बहुत अच्छा होता है, किसी के हेयर बहुत अच्छे होते हैं, बहुत तेज़ी से ग्रोथ होते हैं और कोई भी रेमेडी अप्लाई करने पे बहुत तेज़ी से उसका असर देखने को मिलता है। तो उस तरीके से डिपेंड करता है कि आपके बाल कैसे हैं और आप कितनी केयर करते हैं अपने बालों की। आई होप दोस्तों आज की ये सिंपल सी रेमेडी और बेहद कारगर फ़ायदेमंद रेमेडी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ रेमेडी को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। चलिए फिर से मिलते हैं अनदर न्यू रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।